झारखंड में चौथे दौर की जंग सुबह सात बजे से जारी है। मतदान प्रक्रिया और बढ़ चढ़कर जो मतदाता हैं, क्या कुछ वहाँ पर हाल देखने को मिल रहा है, इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे ब्यूरो चीफ ब्रजेश राय LIVE जुड़ गए हैं, हम उनका रुख कर लेते हैं। आ, सबसे पहले ब्रजेश, आपसे अपडेट लेना चाहेंगे, क्या कुछ देखने को मिल रहा है चुनावी माहौल में मतदान को लेकर?
आशिमा, आपको सबसे पहले खुशनुमा माहौल में और गुलाबी ठंडक के बीच में झारखंड में चल रहे लोकतंत्र के महापर्व के सबसे बड़े जो आज माहौल है उसमें आपका स्वागत है और आपके साथ हमारे जो व्यूवर्स हैं उनका भी स्वागत है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसे आपने बताया कि आज चौथे चरण का चुनाव हो रहा है और 15 सीटों के लिए 221 प्रत्याशी कुल मिलाकर अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। बड़ी बात यह है कि इन 15 सीटों में 12 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है और भारतीय जनता पार्टी की साख दांव पर लगी हुई है। इन परिस्थितियों में चूंकि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े स्टार प्रचारक, चाहे पीएम नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह हो, राजनाथ सिंह हो, स्मृति ईरानी हो, लगातार इतनी चुनावी सभाएं यहां पर हुई और अभी जो ये मतदान हो रहे हैं, 5 विधानसभा नक्सल प्रभावित है जहां 3 बजे तक मतदान होना है और साथ में 10 जो शहरी क्षेत्र में आते हैं। लेकिन भाजपा को चुनौती है इस चौथे चरण में अपनी साख बचाने की। हमारे साथ कई वोटर्स हैं जिसमें यूथ भी है और उनके, अ, गार्जियन भी हैं, अभिभावक भी हैं, बुजुर्ग भी हैं। इनसे जानना चाहेंगे। आ, आपका नाम सबसे पहले जानना चाहूंगा।
कशिश गांगेसरिया।
ये बताइए कि आप वोट कास्ट करनी है, आपके दिमाग में क्या कुछ चल रहा था, क्या मुद्दे हैं आपके?
मेरे लिए सबसे पहले इम्पोर्टेंट है, जैसे हम लोग यूथ है तो हम मेरे लिए इम्पोर्टेंट है कि इन फ्यूचर हम लोग को एम्प्लॉयमेंट अच्छी मिले, हम लोगों के लिए अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड हो, एजुकेशन अच्छी हो, फिर हेल्थ केयर वगैरह फैसिलिटीज़ और भी जितने फैसिलिटीज़ होते हैं सारी अच्छी हो, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छी हो, रोड्स डेवलपमेंट और भी इंडिया की जो डेवलपमेंट है लाइक जीडीपी वगैरह ये सब भी अच्छी से डेवलपमेंट हो, लाइक इंडिया का पूरा का पूरा अच्छा डेवलपमेंट हो।
आसिमा, आप सुन सकती हैं कि यूथ गर्ल्स की डिमांड क्या है और अपेक्षाएं क्या है। एक और यूथ गर्ल्स हमारे साथ हैं, आपका नाम जानना चाहूंगा, क्या करती हैं आप?
निकिता गांगेसरिया। निकिता गांगेसरिया, मैं जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन कर
ओके, जर्नलिज्म कर रही हैं, तो आप अपने तरीके से इस लोकतंत्र के महापर्व को जरूर देखती होंगी। बताइए, आ, इस बार वोट कास्ट आपने किया, किन मुद्दों को, क्या जहन में चल रहा था?
ऑब्वियसली मेरा फर्स्ट था कि, लाइक uh, अगर हम एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मैं ये भी चाहती हूँ कहीं ना कहीं कि जितना भी अपना एजुकेशन सिलेबस हो, बर्डन हो, वो लोगों का कम हो, जिससे लोग अच्छा पढ़ाई करें, एम्प्लॉयमेंट अच्छी हो, अगर रोड फैसिलिटीज़ वगैरह ये सब में भी इम्प्रूवमेंट आए, अ, लोग इतने इतने एजुकेटेड हो कि वो लोग अपने तरह से एक अच्छे कैंडिडेट को खड़ा कर सके वोट करने के लिए। फॉर अगर अगर आज मैं किसी पार्टी को भी चूज़ कर रही हूँ, BJP, CONGRESS और कोई भी, तो मेरे में इतना बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि मुझे किसे चूज़ करना है। अगर अगर we are not employed enough, अगर हम लोग अच्छे अच्छा एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा तो हम लोग कैसे बता।
आसिमा, आसिमा, एक बड़ा सवाल है यूथ वोटर्स की तरफ से, और खास तौर पर ये युवती जो है ये मास कॉम जर्नलिज्म का कोर्स कर रही है, बहुत बेहतर ढंग से समाज को समझने की कोशिश कर रही है। जो बेरोजगारी का मुद्दा है वो खुलकर हम चारों चरण के चुनाव में देखते आ रहे हैं, तीन चरण बीत चुका, चारों चरण के चुनाव में बेरोजगारी का मुद्दा झारखंड में बहुत जमीनी स्तर पर नजर आ रहा है। और आपसे जानना चाहूंगा, आप आधी आबादी को लीड करती हैं, महिलाओं के लिए क्या कुछ सुख सुविधा मिल पाया है इन पांच सालों में?
हाँ, पहले से तो बहुत फैसिलिटीज़ मिली है हम लोगों को। पहले जो लेडीज़ लोग को कुछ भी नहीं मिलता था, आज बहुत प्रोग्रेस है, हम लोग को बहुत कुछ मिल रहा है। पहले लेडीज़ लोग को जो फैसिलिटीज़ नहीं मिली थी, आज वो लोग।
मैडम, मैडम, आधी आबादी की सुरक्षा भी एक बड़ा मुद्दा होता है। क्या हमारे झारखंड में आधी आबादी जो महिलाएं हैं, हमारी बेटियां हैं, हमारी बहनें हैं, क्या वो कितना सुरक्षित महसूस करती हैं अपने आप को?
अभी भी उतना सुरक्षित तो नहीं महसूस करती हैं। आज जगह जगह इतने इतने दिखाए जा रहे हैं, हैदराबाद में हो रहा है, ये जो इतने हो रहे हैं, आज भी वो हम लोग कहाँ सुरक्षित है लेडीज़ लोग, आज भी वो सुरक्षित नहीं है। इसके लिए हम लोग को और ज़्यादा करने की ज़रूरत है।
आसिमा, आपको बताना चाहूंगा कि झारखंड में बेरोजगारी एक मुद्दा है, उसके साथ ही महिलाओं की सुरक्षा बहुत और बेहद खास है। और यही वजह है कि तमाम महिलाओं से जो तीनों चरण में हमने बात की, सब लोगों ने महिला सुरक्षा पर एक सवाल उठाया। क्योंकि हाल के दिनों में जिस तरीके से झारखंड में जो दुष्कर्म की घटनाएं, छेड़खानी की घटनाएं सामने आती रही, वो एक बड़ा इशू होता रहा। लेकिन बड़ी बात है कि भारतीय जनता पार्टी के जो भी बड़े चेहरे हो या महागठबंधन के जो बड़े चेहरे हो, ये इन मुद्दों पर खुलकर अभी तक बोलते हुए नजर नहीं आए हैं। हमारे साथ और भी कुछ लोग हैं, आपसे जानना चाहूंगा। सर, आपका नाम क्या और क्या करते हैं?
मेरा नाम नारायण है, मैं बिजनेस करता हूँ।
आप बिजनेस करते हैं, तो आपसे सीधा सवाल, व्यवसायियों के लिए झारखंड में कैसा माहौल बन पाया है?
नहीं, अच्छा नहीं सर, व्यवसाय प्रगति पर नहीं है, डाउनफॉल में है।
एक बड़ा सवाल यह भी होता है कि देश में विपक्ष BJP सरकार को निशाने पर ले रही है कि अर्थव्यवस्था हमारी लगातार गिरती जा रही है, आप क्या कहेंगे?
अर्थव्यवस्था गिर रही है सर, अर्थव्यवस्था तो लगातार गिर रही है, बस सही है, लेकिन इसके अंदर सिर्फ गवर्नमेंट भी कुछ नहीं कर सकती है, कुछ हमें मिलकर भी कुछ करना पड़ेगा।
आपके दिमाग में क्या मुद्दे चल रहे थे जो आपने वोट कास्ट किया?
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा धनबाद में, धनबाद का पर्टिकुलर अगर मैं लूँ तो यहाँ मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है जाम की समस्या। आज धनबाद में सिर्फ एक लाइफलाइन कही जाती है गया पुल, उसके अलावा कोई और ब्रिज नहीं बन पाया अभी तक। और गया पुल पे आप वीक में छः दिन आप कहीं भी जाओ, यहाँ से अगर आपको बैंगलोर जाना है तो मिनिमम बीस से पच्चीस मिनट लगते हैं आपको।
समय जाया होता है। ये बताइए कि पानी, बिजली, सड़क, 24 घंटे बिजली देने का वायदा किए थी, क्या मिलता?
बहुत ज़्यादा जाया होता है। नहीं नहीं सर, बिजली की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ी है, घटी नहीं है। हाँ, सड़क की जहाँ तक बात की जाए तो वो कुछ सुधरी है, लेकिन बिजली की समस्या जो।
बिल्कुल, सड़क का निर्माण कार्य आसिमा लगातार झारखंड में चल रहा है, ये हम लोगों ने भी महसूस किया, देखा है। हमारे साथ एक और यूथ वोटर से, इनसे जानना चाहेंगे। आपका नाम?
मेरा नाम ध्रुव अग्रवाल।
आ, अग्रवाल साहब, कुछ आप ले के रखे हैं।
ये मैं फर्स्ट वोटर,
ओ आ, आसिमा जी, सौभाग्य से ध्रुव अग्रवाल जो हैं, इन्होंने फर्स्ट वोट कास्ट किया है और इन्होंने ये जिला प्रशासन की तरफ से, निर्वाची अधिकारी की तरफ से ये सर्टिफिकेट मिला। ये इस सर्टिफिकेट की अहमियत कितनी है आपके लिए अग्रवाल साहब?
क्योंकि मैं पहली बार वोट डाला हूँ, ये तो इसकी अहमियत तो बहुत ज़्यादा है मेरे लिए।
आप पहली दफा वोट कास्ट किए हैं आसिमा, ये बहुत खुशी की बात है।
हाँ,
आप बताइए कि आपके जहन में क्या कुछ चल रहा था, क्या मुद्दे थे और आ, मतलब क्या महसूस करते रहे आप?
सबसे पहली बात, जब से झारखंड बना है तो यहाँ कभी स्टेबल गवर्नमेंट नहीं रही चौदह साल तक, तो यहाँ कभी डेवलपमेंट हुआ ही नहीं। एक स्थिर सरकार रहेगी तब ना वो डेवलपमेंट करेगी। तो मेरा सबसे प्रमुख मुद्दा था कि यहाँ एक स्थिर सरकार बने रांची में, तो उसके बाद ही कोई सरकार को, कोई अन्य डेवलपमेंट के कार्य पे फोकस कर पाएगी।
बिल्कुल सही बात है आसिमा, चूंकि झारखंड वर्ष 2015 नवंबर को बिहार से अलग होकर बना था और ये दुर्भाग्य रहा था कि झारखंड में कभी भी स्थिरता के नाम पर किसी सरकार को टिकाऊ होते हुए हम लोगों ने नहीं देखा और राजनीति की प्रयोगशाला कही जाती थी झारखंड, और यही वजह है कि विकास के कार्य उतने नहीं हुए। लेकिन अग्रवाल जी, आपसे जानना चाहूंगा कि पिछले पांच साल से रघुवर दास के नेतृत्व में BJP की सरकार थी, ये पूर्ण बहुमत की और अस्थायी सरकार थी। इस सरकार ने आपकी उम्मीदों को कितना पूरा किया या क्या कुछ कमियां रह गई?
सबसे पहले इन्होंने ये डिस्ट्रिक्ट एक फंड बनाया, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाया। यहाँ से झारखंड में भारत का 44% मिनरल रिजर्व है, लेकिन यहाँ का पैसा यहाँ इन्वेस्ट ही नहीं होता था। जब रघुवर दास की सरकार आई तो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाया, जिसके कारण 30% पैसा जो मिनरल से मिलता है वो यहाँ इन्वेस्ट होगा।
बहुत बड़ी बात है, चूंकि कोयलांचल की राजधानी मानी जाती है और धनबाद के विषय में कहा जाता है कि ये कोयले की राजधानी है पूरे देश की, और माइंस और मिनरल्स की अगर बात की जाए तो इसकी रॉयल्टी को लेकर एक बड़ा इशू हमेशा से आसिमा झारखंड के लोगों की जुबान पे रहता था कि हमारी जो रॉयल्टी है वो हमको हमारा हिस्सा उतना मिलता नहीं है और इस वजह से हमारे जो आस पड़ोस के चीजें हैं उसमें उतना डेवलपमेंट हो नहीं पाता है। आसिमा, इसके साथ ही मैं दिखाना चाहूंगा और भी जो लोग मतदान में कतार में लगे हुए हैं लोग, इन लोगों को भी मैं दिखाना चाहूंगा। अपने कैमरा पर्सन से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो थोड़ा हमारे साथ आए।
बिल्कुल ब्रजेश, मैं एक बार आपसे ये भी चाहूंगी कि कैमरा घुमाकर वहां की सुरक्षा किस तरह से है, क्योंकि लोग तो अपने मुद्दों के साथ मत का इस्तेमाल करने पहुंच रहे हैं, लेकिन उसके लिए किस तरह के सुरक्षा के इंतजाम है, मैं चाहूंगी कि एक बार वहां का नजारा आप दिखाएं।
और आसिमा, आसि, आसि, आसिमा, बिल्कुल सुरक्षा के लिए मैं सवाल करूंगा, यहाँ सुरक्षा में जवान तैनात है, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम आनंद कुमार सिंह है।
अरुण जी, ये बताइए कि सुरक्षा चाक चौबंद और झारखंड जो है नक्सल प्रभावित इलाका माना जाता है, कितनी मुस्तैदी है, आप लोग जवान लोग कितनी मुस्तैदी के साथ लगे हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
हम लोग तो हरदम अपने स्तर से मुस्तैदी से ही ड्यूटी करते हैं और सुबह चार बजे भोर से ही हम लोग यहाँ तैनात हैं।
क्या नाश्ता पानी किया आप लोगों ने?
नहीं, अभी कोई नाश्ता पानी नहीं किया, जो मिला हुआ है सूखा राशन वही हम लोग खा के दिन भर रहेंगे।
आसिमा, देखिए कितनी बड़ी बात है, हम अगर देश में जय जवान जय किसान का नारा देते हैं तो जय जवान ऐसे ही नहीं कहा जाता है। सुबह से चार बजे से ये अपने बूथ पे अपनी ड्यूटी पे तैनात हो गए और तमाम जवान इधर उधर अपनी तैनाती में मुस्तैद नजर आ रहे हैं। सुबह से इन्होंने कुछ नहीं खाया है, लेकिन क्या मजाल कि जरा सा भी अपने कर्तव्य पथ से पीछे हट जाएं। आसिमा, और दूसरा दृश्य मैं दिखाना चाहूंगा, यहाँ देखिए बहुत सारे लोग हैं जो वोट कास्ट कर वोट कास्ट करने आए हैं।
बिल्कुल सुरक्षा
थोड़ा सा अंदर का नजारा भी दिखाना चाहूंगा आपको आसिमा। ये देखिए, यहाँ पे आसिमा दिखाना चाहूंगा कि वोटिंग की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन बड़ी बात यह है कि बहुत धीमी गति से मतदान हो रहा है। ठंड काफी है और ठंड के कारण जो परेशानियां होती हैं वो तो होती ही हैं। और यहाँ पे पीठासीन पदाधिकारी हैं, इनसे बात करना चाहूंगा। ये बताइए, मतदान कैसा चल रहा है?
धीमी गति से चल रहा है एकदम। धीमी गति जैसे आना चाहिए जिस भीड़ से वो भीड़ नहीं आ रही है। बारिश हुई है जिसके कारण भी ठंड से नहीं आ पा रहे हैं। और कुछ हम लोग का दिक्कत हुआ, परेशानियाँ हुआ कि यहाँ पर कोई सुविधा में थोड़ा कमी थी, जो उसमें मॉक पोल में भी थोड़ा लेट हुआ और थोड़ा ये सीनियर सिटीजन सबका भी भीड़ चल रहा है अभी तो बाकी नहीं आ पा रहे हैं ठंड के कारण।
लेकिन एक बड़ी बात यह भी है कि व्यवस्था में कमी आपने बताई, तो क्या-क्या व्यवस्था में कमी है, चूंकि आप पीठासीन पदाधिकारी हैं?
कल जब हम लोग यहाँ आए तो ये बूथ बंद था, बी एल ओ को फ़ोन किए, फ़ोन करने के बाद वो आई, उसके बाद देखे यहाँ पर कोई सामान नहीं था। फिर उसके बाद बोले कि हम मंगवाते हैं, तो किधरों से चार कुर्सी मंगाई, उसके बाद कोई टेबल वगैरह कुछ नहीं था। हम लोग नौ बजे रात तक हम लोग कुछ मिला नहीं। फिर बाद में ये टेंट वाला कोई शादी का फंक्शन चल रहा था तो उसी वाला टेंट वाला देखिए हम लोग लगाए हुए हैं, उसी से रिक्वेस्ट किए, बोले कि
यहाँ अंधेरा भी बहुत है, उतने, उतनी लाइट नहीं है।
ये लाइट में भी बोले यहाँ तो अंधेरा था, लेकिन रात को बहुत बोलने के बाद दो गो सी एफ एल लगा दिया और अभी भी देखिए लाइट जला के काम कर रहे हैं।
ये बड़ी बात है। आ, आसिमा, बताना चाहूंगा कि आप देख सकती हैं कि किस तरीके से जो मतदान कर्मी हैं, यहाँ पर एक नज़ारा और दिखाना चाहूंगा, एक नज़ारा और दिखाना चाहूंगा कि देखिए व्यवस्था कैसी है। ये टॉर्च जला करके यहाँ पे काम किया जा रहा है।
जो बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए हुआ नहीं है। ये बताइए कि आप ये टॉर्च इस्तेमाल कर रहे हैं,
थोड़ा अंधेरा है ना इसीलिए मैंने अंधेरा है अभी यहाँ
वोटर्स के नाम सही तरीके से देख नहीं पा रहे।
देख नहीं पा रहे हैं इसलिए थोड़ा मैंने लाइट जला रहे हैं।
आसिमा, बताना चाहूंगा कि मतदान की प्रक्रिया के लिए हम लोग जरूर तत्पर रहते हैं, तत्परता दिखानी भी चाहिए और लोकतंत्र के सबसे बड़े पर्व के लिए आवश्यक है कि हम लोग,
बिल्कुल दावे भी यहाँ पर ब्रजेश किए जाते हैं कि पूरा इंतजाम यहाँ पर कर लिए गए हैं, लेकिन जब इस तरह की तस्वीरें, इस तरह की अनियमितता सामने आती है तो कहीं ना कहीं ब्रजेश बड़ा सवाल ये खड़ा हो जाता है कि इन अनियमितताओं के पीछे किसकी लापरवाही।
देखिए सीधी सी बात है, चुनाव आयोग निश्चित तौर पर झारखंड चुनाव आयोग को सैल्यूट करता है कि चुनाव आयोग अपनी तरफ से सबसे बड़ी बात है कि झारखंड नक्सल प्रभावित है और यहाँ पर ये एक शांतिपूर्ण मतदान लगभग होता रहा है, तीनों चरण पार हो चुके हैं। लेकिन चुनाव आयोग की तरफ से, जिला प्रशासन की तरफ से जिस तरीके की व्यवस्था की जानी चाहिए, आपने और हमने और साथ में पूरे देश की जनता ने देखा कि किस तरीके से चुनाव कार्य में लगे जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, वो कितनी मुसीबतों का सामना कर रहे हैं। कुछ और हमारे साथ महिलाएं हैं, मैडम आ, जानना चाहूंगा आप लोग वोट कास्ट करने आई हैं?
नहीं नहीं, हम लोग समाज कल्याण विभाग से मॉनिटर करने आए।
अच्छा, मॉनिटरिंग करने आई। एक बात आपसे जानना चाहूंगा, यहाँ पे समाज कल्याण विभाग से आप मॉनिटरिंग करने आए, ये बूथ है, यहाँ पर अंधेरे में टॉर्च जलाकर जो कर्मचारी है वो मतदान संपन्न करा रहे हैं, ये कहाँ तक जस्टिफाइड है?
ये होना तो नहीं चाहिए, लेकिन अभी हम विभाग से बात करते हैं कहाँ क्या चूक हुई है इसके लिए। कल रात तक हम लोगों ने लाइन अप किया है, लेकिन मे भी कहीं कुछ चूक हुई है, उसको देख लेते हैं एक बार।
अच्छा, आ, शहरी क्षेत्र में वोटर्स बहुत कम निकलते हैं, क्या वजह मानती हैं?
आप, अ, मौसम की वजह से, अदरवाइज ऐसा नहीं है, वोटिंग तो यहाँ होता ही है।
जी जी जी, आप आ, नहीं नहीं, आपसे जानना चाहूंगा कि आखिर क्या शहरी क्षेत्र में अवेयरनेस की कमी रही या मतदाता अपने घर में सिमट के रहना चाहते हैं?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। मौसम की वजह से ठंडा बढ़ा है, इसलिए थोड़ी देर बाद मतदाता आएंगे और अच्छी वोटिंग पड़ेगी, हंड्रेड परसेंट वोटिंग पड़ेगी।
मौसम की वजह तो है आसिमा, चूंकि आपको बताना चाहूंगा कि कल दोपहर के बाद से ही पूरे झारखंड में मौसम ने।
खैर यहाँ पर ब्रजेश मौसम की वजह को बताया जा रहा है कि धीमी रफ्तार कहीं ना कहीं मौसम की वजह से है। अपडेट हम आपसे लेते रहेंगे कि किस तरह के हाल वहां पर देखने को मिल रहे हैं चौथे चरण के चुनाव के लिए। फिलहाल के लिए शुक्रिया ब्रजेश आपका जानकारी देने के लिए, वहां के माहौल को बताने के लिए।